है दोस्तों नमस्ते मैं आपके लिए कुशन का एक नए डजाइन बताऊंगी इस तरह का दिखीगा ये मैंने इतने साइज का बनाये हुआ है आप चाहे तो इससे बड़ा भी बना सकते हैं इससे छोटा भी बना दोते हैं अब मैं आपको कपड़े पर ड्राप बनाओ इस डिजाइन का मैंने कपड़ा रखा हुआ है ये कपड़ा जो मैंने सीधा रखा हुआ है ये उल्टा है और ये सीधा है इस कपड़े का तो मैंने ये सीधा जो है ऊपर की तरफ करना है ये सीधा रखना है इसे कपड़ा जो ड् यह भी 24 हुआ और इधर से फिर आगे फिर मैंने इधर जो है नाइन इंच और लेना मैंने यह निशान लगा दी यह पूरे होगे 33 इंच हो गया इस चारों तरफ से मैंने कपड़ा जो है 33 इंच जो है काट लेना है चोर्स बन गया हमारा कपड़ा 33 इंच ऐसे काटा और 33 इंच ऐसे नीचे को काटा और 33 इंच ऐसे नीचे को काटा और 33 इंच ऐसे नीचे को काटा और 33 इंच ऐसे ही फिर यह हमने जो है कैंची की साहिता से हमने काट लेना यह कपड़ा जो है चारों तरम से इसकी लंबाई भी यह चुडाय भी तेटि होनी चैए फिर हमने कहीं मैं इसको चारों तरफ से हमने इसका तीन तीम इंच जो जिखनी शान लगाना निच्शे को जैसे ये हमने इधर तीन इंच लगा लिए फिर आगे वी ये हमने आगे तीन इंच तक लाएन लगानें तो फिर हमने इधर भीत तीन आगा लिए फिर आपने परह streets is it यह जो हमने अब तीन इच जो है हमने इच छोड़ दिया कपड़ा अब इधर से भी तीन इच हमने जो है कपड़ा छोड़ना है कि दिन इच आप अब यह भी हमने इदर भी स्केल की साइतासे हमने लाइन लगानिगें का लाइन लगाई है है इसके अंधर हमने स्केल की सायता सि। एधर से लगाए हुए इसके उपर से स्केल रखना है फिर ऐसे लाइने लगाने येसे अगे तक हमने लाइन लगाए हुई है उदर तक हमने जो है ऐसे लाइन ने लगानी है यह ऐसे एक लाइन आगे फिर हमने दूसरे लाइन जो लगानी तो इसके उपर जो है स्केल रखना है फिर हमने ऐसे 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 फिर आगे तक क्या कहते हैं इस लाइन से बाहर लाइन ने लगानी इसके अंदर ही लाइन लगानी है एप दो तीन चार पांट छेस सार्ट नो ग्यारा बारा तेरण तोदा अंदरा सोड़ा सत्रा ठारा उन्नीस बीस और यह साइड किया गई यह जो हमारा इतना कपड़ा जो है बच गया इ यह जब सिलाई करेंगे तो इसको कट कर देंगे हम यह हमारा इस तरफ बचा हुआ है तो हमारा इस साइड भी एक तरफ भी बचेगा फिर हमारा फिर जो है चोड़ सा जाएगा यह पहले की तरह जो हमने जैसे इधर लगाई लाइन है वैसे हम अब इस साइड से पहले हमने ऐसे रखा हुआ था ऐसे से रखते गें अब हमने एसे रख जो ये लाइन ए फ्रस्ट लाइन हमने इस लाइन के उपर रख वाँआ है फिर हमने ऐसे जो है उन्डेर से सइकर की साइट से लाइन लगा दें कोो यह कुछ Frost just तक आगे तक हमना ये भी 20 लाइन जो है लगाने जैसे जितनी ये लगाई हैं उतनी ही ऐसे आगे तक लगते जाना है जो खाने हैं ये 20 होने चाहिए तो ऐसे भी 20 होने चाहिए जैसे एक तरफ भी बढ़ा सकते हैं और इस तरफ भी बढ़ा सकते हैं तो आपका जो कुसन है वो इससे बड़ा वनेगा जिस अब मैं इसमें आपको टांका लगाने बताऊंगे जो आप इसको कहीं से भी टांका लगा सकते हैं चाहिए आप इस तरफ चलो चाहिए आप इस तरफ चलो मैं आपको आपको ये मेरी सुई है वो इसमें एक ऐसा मोटा धागा चाहिए मापको इस दर्फ चलती हूं आपने ऐसी टंके लगाने शी देशी लाइन में और एक लाइन जो है अपने खरली छोड़नी है यह पहले में आपको टंक हमताती हूं आप ने या नीचे से अच्छी उपर ले कराना नहीं पीछे गांत लगाई विए था देपो फिर आपने इसी कोने से ऐसे उठाना है और फिर ये इसी में से दूस्तरा कॉनल जो है ऐसे उठागा लेना है और कि यह ऐसे पक्ड़ना है और हमने इसको एक वार और पका कर लेना है यह हमने इसके दो कोने जो हम पकड़ लिए अब हमने ये जो हमने इसके तीसरा और चोथा कोना है वो भी हमने पकड़ लेना इसी ही का यह हमने ये धागा जो हमने इस कोने में अब तीसरे कोने में लगाना ऐसे डंका और इसको इसके नीचे से लेकर जाना उपर से नीचे से लेकर जाना फिर हमने इसका चोथा जो है कोना भी पकड़ लेना ऐसे यह हमने चोथा कोना भी पकड़ लिए यह हमारे जो भी चारों को पक्का कर लेना है फिर हमने चारों को ऐसे पक्का कर लेना है फिर हमने इसके उपर यह फूल जो बन गया इसके उपर हमने एक मोती लगाना है जो एने ये ब्ली कलर का मोती लियो है ये मोती जो हमने इसमें सुई में ऐसे ले लेना है फिर हमने इस मोती को भी पक्का करना है फिर हमने फिर ये चारों को ऐसे पक्करने है ऐसे फिर हमने ये जो है टांका लगा दिया इसको फिर हमने इस मोती जो है पक्का करना है ने एक प है चारेहों तरफ ऐसे देखेज अे हैं दाके से बान देना है। कि यह मारे फूल बन गया है यह मोतिव लगा दिया है। अभड़ाच धीध हम यह सी सब्सकirst बीख से निचए को निकाल धेनी है question कि नीचे को नकाई दिनमेंने पिर जो हमने ये एक जो डिबी है हमने इसके चारवकोणों पेञर नेकर लिए फिर हमने दूसरी डिबी से इस कोने में लेकर आना है जादनी खिंचना है वस ऐसे इंडेला चाहिए तना फिर हमने इसके चारो कोने फिर वैसे पक्ड़ने है अब इसमें भी उपर जो है मोत्ती लगाना है यह मोत्ति लगा दिया मोत्ति लगाने के बाद फिर हमने इसको ऐसे पक्का कर देना मोत्ति को फिर यह मोत्ति जो है मारा निकले गनी एक आट जो हमने ऐसे मोत्ति में देनी है फिर एसे हमने यह जो धागा मार उपर आ रहा है हम इसको इदर साइड से हम नीचे निकल देंगे फिर हमने जो है यह जो धागा यह एक डिबि यह छोड़ देनी है फिर हमने आगे की डिबि पकड़नी है ऐसे ईपर तक ह detect जाने है ऐसे ही एक डीपी बनानी ही ही चारों कोने ही फिर हमने एक छोड़ना है एक चोड़ना है ऐसे एक LINE कंप्लेट करने ही फिर दूसरी मिल्ट पूरी खृड़े फिर लएन में मतलब इसकी एक में नी चोड़ना और फिर चोड़न उन्सके एक डिपबी चोड़ने बीच में और दूसरी की कोई भी डिपी नहीं बनाना हích क्टेश्ट था इसे एक लाइन में मैंने बना दिया एक चोड़ा हुआ खाना चोड़ा हो और फिर दूसरी लाइन में वापस में मैंने पूरा लाइन चोड़ा है इसमें कोई डिजाईन पूरी डाले बावने चैनल आप इसको पीछे से पीछे वी एक कपड़ा लगा के बना सकते हैं जो मैंने इसमें जीप लगाई हुई है यह मेरा त्यार हो गया एक यह ऐसे जो बना के रखा हुआ है यह एक साइड है ने कपड़ा लगा यह और यह जीप लगा दी था कि आप इसमें कुशन डाल के आपका ऐसे त्यार को के बन जाएगा देखनें भी अच्छा लग रहा है उसमें मोती लगे हुए है और फुलाबर बढ़े हुए हैं यह बहुत प्यारा कुशन लगएगा जो एक मैंने इस कलर का भी बना के रखा हुआ है जो अच्छे लगरी हैं देखने हैं अज़ा आप कि अज़ा आप कि कि अज़ा आप